देखिए, मैं बहुत सौभाग्यशाली महसूस कर रहा हूँ कि एजुकेशन सीज़न टू में मैं आज यहाँ आया हूँ भुवनेश्वर की पावन धरती पर और शिक्षा के बारे में हम आज यहाँ चर्चा करेंगे। मैं देख रहा हूँ जो हमारे मुख्य अतिथि हैं और जो बाकी अतिथि भी हैं वो सब शिक्षा के जगत में उन्होंने बहुत रिवोल्यूशनरी काम किया है। तो मुझे लगता है ये मेरे लिए और बाकी सबके लिए जो आज यहाँ उपस्थित है एक बड़ा सौभाग्य का मौका है। हमारा एक बड़ा अनूठा तरीका है लोगों तक ज्ञान पहुंचाने का, जिसको हम जिज्ञासा यानी क्यूरियोसिटी पे बेस करते हैं, जहां पर हम किताबों के ऊपर चर्चाएं करते हैं। हमारा मानना यह है कि इंसान तब तक नहीं पढ़ता जब तक उसमें किसी चीज़ को जानने की, उसे समझने की ललक या क्यूरियोसिटी नहीं होगी। तो एजुकेशन के क्षेत्र में हमारा जो कार्य है, ना सिर्फ वो बच्चों को लेकिन टीचर्स को और जो उनके अभिभावक यानी पेरेंट्स हैं उन पे भी हम काफ़ी काम करते हैं, लेकिन किताबों के माध्यम से, और हर किसी को उनके मतलब की किताबों से हम बात करते हैं। और इसीलिए हमारे फोरम को हम फ्रेंड्स ऑफ बुक्स यानी किताबों का दोस्त कहते हैं।